नमस्कार, आप देख रहे हैं एबीसी अर्निंग हब, मैं Amit bhobhia. दोस्तों, आप लोगों के सवाल आ रहे थे कि आप क्या खुद का lottery business शुरू कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं, हाँ, आप अपना खुद का lottery business शुरू कर सकते हैं। आप खुद की लॉटरी टिकट भी शुरू कर सकते हैं। जैसे पंजाब स्टेट डियर lottery है, वैसे आप भी अपनी लॉटरी बना सकते हैं, पंजाब स्टेट धमाका lottery, Punjab state near lottery. इसके लिए पूरा प्रोसेस है और वो प्रोसेस आज इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। उस प्रोसेस को समझने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बात तो ये कि भारत के अंदर राज्यों के पास इस बात का अधिकार है कि वो लॉटरी शुरू करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, यानी कि लॉटरी को लेकर पूरी की पूरी सेंटर सरकार ने जो पावर है वो राज्यों को दे रखी है। भारत में कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर लॉटरी लीगल है। वो राज्य कौन से हैं, अगर ये जानना चाहते हैं तो आपको ऐसा थंबनेल दिखेगा हमारे चैनल पर, ऐसी एक थंबनेल वाली वीडियो होगी जो एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा मैं इस वीडियो के, तो उसको आपको देखना होगा। वहां से आपको पता चल जाएगा कि आपके राज्य में लॉटरी लीगल है या नहीं, या फिर जहां जिस भी राज्य में आप लॉटरी खुद की शुरू करना चाहते हैं, व्यापार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या नहीं। आपको यह भी बता दूं कि अगर आप वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं और पंजाब के अंदर शुरू करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, और पंजाब के हैं और वेस्ट बंगाल के अंदर शुरू करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस रूल के तहत और किस प्रोसेस के तहत आप ये सब कर सकते हैं, इसके लिए आपको कहां जाना होगा। तो दोस्तों, जैसे क्या है ना कि अगर हम बात करते हैं पंजाब का एग्जांपल लेकर, तो पंजाब के बारे में समझते हैं। सेम वैसा ही प्रोसेस लगभग हर स्टेट में होता है। जैसे पंजाब सरकार है, पंजाब सरकार के नीचे एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस, और उसी डिपार्टमेंट के नीचे एक और डिपार्टमेंट है जिसका नाम है डायरेक्टोरेट ऑफ लॉटरीज। और वो जो डिपार्टमेंट है उसके अंदर आखिरी साइन होता है, वो होता है प्रिंसिपल सेक्रेटरी फाइनेंस का, जो एक आईएएस अधिकारी होते हैं। और इस डिपार्टमेंट के अंदर आपको एप्लीकेशन लगाना पड़ता है कि भाई मैं अपनी खुद की एक स्कीम शुरू करना चाहता हूं। और इसके लिए प्रॉपर जब आप शुरू करेंगे उससे पहले प्रॉपर जो गवर्नमेंट होती है उसके साथ एक जो है कॉन्ट्रैक्ट पास होता है, पूरा लिखा जाता है, स्कीम की हर बारीकी को, हर पॉइंट को लिखा जाता है। जैसे अगर आपको यह पता नहीं होगा कि पंजाब स्टेट की जो लॉटरी है वो भी गवर्नमेंट लॉटरी नहीं है। पंजाब स्टेट की लॉटरी पहले गवर्नमेंट की लॉटरी हुआ करती थी, लेकिन अब वो प्राइवेट हाथों में है। उसको वेस्ट बंगाल लॉटरीज का एक ग्रुप है जिसको बोलते हैं West Bengal lottery stockist syndicate private limited, ऐसी एक कंपनी है, वो संभालती है। वेस्ट बंगाल कोलकाता की कंपनी है वो। और वो उसको मतलब इन्होंने लॉटरी का ठेका उसको दे रखा है, ऐसे समझ लीजिए। तो उसके साथ जैसे इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया है, इसी महीने किया है दिवाली बम्पर 2021 का। तो दिवाली बम्पर 2021 का जो कॉन्ट्रैक्ट किया वो कुछ ऐसा है, जो पीडीएफ यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, ये पंजाब स्टेट की फाइनेंस की वेबसाइट पर, लॉटरी डायरेक्टोरेट ऑफ लॉटरीज की वेबसाइट पर, punjab state lottery की वेबसाइट पे हर जगह उपलब्ध है, वहां से आप पढ़ सकते हैं। ये पढ़ने को क्यों बोल रहा हूं, ये इसलिए बोल रहा हूं कि अगर आप खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। आपको क्या है, आपको देखना है कि कौन सी स्टेट में काम करना है। जैसे पंजाब में मान लीजिए आपको काम करना है, तो आप क्या करेंगे, एक स्कीम तैयार करेंगे। स्कीम तैयार करने से पहले इनके रूल्स पढ़ने होंगे। तो आप जो जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट है तो इसको अगर पढ़ लेंगे, वीडियो रोक कर पढ़ लेंगे तो भी आपको अंदाजा हो जाएगा कि कैसा कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो उसके रूल्स क्या रहते हैं। और बाकी अगर पूरा गहराई से रूल पढ़ना है तो आपको पढ़ना होगा पंजाब स्टेट 1998 जो एक्ट है, Punjab state lottery regulation act 1998। फिर आया एक, इन्होंने रूल्स चेंज किए तो ये लाए थे the lottery regulation act, regulation लाए थे, एक्ट नहीं लाए थे, मतलब रूल्स लाए थे अकेले, वो था 2010। उसके बाद 2015 में फिर से कुछ रूल्स बनाए इन्होंने, तो वो सारे पढ़ने होंगे आपको। आपको मैं सिंपल सा तरीका बता देता हूँ आपको करना क्या होगा। आपको बारीकियां देखनी है तो उन एक्ट्स को पढ़ लीजिए, कुछ पीडीएफ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, वीडियो को रोक के ये पढ़ लीजिए, वेबसाइटों पर जाकर वहां से पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा, गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट हैं ये सारे। लेकिन आपको सिंपल भाषा में अगर समझना है तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको पहले तो माइंड में तय करना है कि हमने लॉटरी शुरू करनी है। उसके बाद आपने उसे एक नाम देना है, जैसे पंजाब स्टेट नियर लॉटरी आपने अपना नाम रख दिया। उसके बाद में आपको क्या करना है, एक स्कीम तैयार करनी है। स्कीम का कुछ रूल्स होते हैं, जैसे दस हजार से कम का इनाम, पहला इनाम दस हजार रुपए से कम का नहीं हो सकता, एक टिकट जो है वो दो रुपए से कम की नहीं हो सकती। ये सारे रूल्स तो आपको मानने होंगे, लेकिन उसके हिसाब से एक स्कीम बनानी है। पूरी स्कीम बनाई, उसको सबमिट कर देना है डायरेक्टोरेट ऑफ लॉटरीज डिपार्टमेंट के अंदर। वहां से वहां का प्रिंसिपल सेक्रेटरी उसे अप्रूव करेगा। अप्रूव करने के बाद आप उस स्टेट के अंदर उस लॉटरी टिकट को छाप सकते हैं। छापने के अलग-अलग स्टेट्स के अलग-अलग रूल हैं, कौन से प्रेस में छापना है, कहां पर छापना है और कितनी कॉपियां आपको खुद रखनी है। और इसमें यह भी रूल होता है कि भाई जो टिकट बच जाते हैं उनको सबमिट कब तक करना है, आखिर में वो भी उसी डिपार्टमेंट में सबमिट करना रहता है। तो वो सारे रूल्स के हिसाब से मतलब आपको परमिशन मिल जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, आपने रखने अपने सेलर, सेलर रख लिए और सब एजेंट रख लिए, वो सब लोगों के बीच में जाकर लॉटरी बांटेंगे। ये पूरा का पूरा ऐसा प्रोसेस होता है। इसके अंदर आपको जैसे एक कंपनी बनानी पड़ेगी, कंपनी का तो अब इस गवर्नमेंट ने जैसे ये जो आई है बीजेपी गवर्नमेंट, इसने एकदम साफ कर दिया कि कंपनी पहले बड़ा झंझट होता था कि सात आठ लोगों को लो फिर कंपनी बनाओ। अब क्या है, एमएसएमई में जाओ, पाँच सौ सात सौ रुपये फीस होती है, न, मतलब सीए से कराओगे ना सारा काम तो भी 500-700 रुपये मुश्किल से लगेंगे और आपकी एमएसएमई के अंदर कंपनी रजिस्टर्ड हो जाएगी। फिर उस कंपनी के तहत आपको पूरे डॉक्यूमेंट सबमिट करके और अपनी लॉटरी स्कीम बनाकर और डायरेक्टरेट के ऑफिस में रख देनी है, वो अप्रूव्ड कर देंगे। उसके बाद टिकट छापिए और लोगों में बांटिए। तो ये इसका रूल होता है। लेकिन एक बात बता दूं, इसके अंदर आम आदमी जो है वो क्यों नहीं प्रवेश कर पाता? वो इसलिए नहीं कर पाता क्योंकि ये करोड़ों रुपए का काम होता है और इसमें पैसा मोटा खाया भी जाता है। नॉर्मल सी बात है, कोई भी आदमी काम करेगा कमाई के लिए करेगा। तो इसके अंदर पावरफुल लोग जो हैं वो ही जाते हैं और उन्हीं को ही परमिशन मिल पाती है, क्योंकि पावरफुल लोग ही परमिशन देने वाले हैं और पावरफुल लोग ही उसमें पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो वरना आप सोच के देखिए, क्या पंजाब के लोग खुद पंजाब स्टेट की लॉटरी चला नहीं सकते कि उन्हें एक वेस्ट बंगाल का आदमी चाहिए, वेस्ट बंगाल की वो सौ करोड़ से ऊपर की कंपनी चाहिए चलाने के लिए? सोच के देखिए कभी। तो कुल मिलाकर बात यह है कि आप उसमें कर सकते हैं, खुद की कंपनी बना सकते हैं। अब कुछ लोगों का सवाल होगा कि जी ये तो हमारे बस का खेल नहीं है, हम कैसे करें? तो आप लोगों के लिए मैं अगले पार्ट में आपको उस वीडियो में, अगले पार्ट में जो वीडियो आएगी उसमें ये समझाऊंगा कि जिसके पास एक भी रुपया नहीं वो भी अपने लॉटरी का बिजनेस शुरू कर सकता है। ये तो पैसे वालों के लिए थी वीडियो। वो वीडियो ऐसी होगी कि एक रुपया भी आपके पास नहीं है फिर भी आप कमीशन बेस पे जितना काम करोगे उतना पैसा कमाओगे, आपका कुछ नहीं लगेगा। आपको कहीं से खरीदना है, कुछ कहीं बेचना है, वो बिजनेस कैसे शुरू कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले संडे का इंतजार कीजिए, ताकि आपको संडे को मिलेगी वो वीडियो जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जिसके पास पैसा नहीं वो भी अपना बिजनेस कैसे शुरू कर सकता है। खैर दोस्तों, मुझे लगता है कि सारी क्वेरीज आपकी दूर हो गई होंगी, लेकिन इसके बाद भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। देखते रहिए एबीसी अर्निंग हब।